दोस्तों जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज की वीडियो जो है वो हमारी समर्पित है बुध के गोचर से। बुध meen rashi में प्रवेश कर रहे हैं, वो भी वक्री अवस्था में। 2 अप्रैल की देर रात तीन बजकर चौवन मिनट पर बुध meen rashi में वक्री हुए थे और वक्री यानी कि उल्टी गति से गोचर करते हुए 9 अप्रैल की रात नौ बजकर बत्तीस मिनट पर meen rashi में ये वक्री अवस्था में प्रवेश कर जाएंगे। इसके बाद 25 अप्रैल की शाम छः बजकर पच्चीस मिनट पर बुध meen rashi में मार्गी यानी कि सीधी गति से गोचर करने लगेंगे और मार्गी गति से गोचर करते हुए 10 मई की शाम छः बजकर चौवन मिनट पर mesh rashi में प्रवेश कर जाएंगे। बता दें कि बुध बुद्धि और वाणी के देवता होते हैं। जन्म पत्रिका में बुध का सीधा प्रभाव आपके बिजनेस और दिमागी रूप से जो लोग मेहनत करते हैं उनके कामों पर पड़ता है, जबकि शरीर में इसका प्रभाव मुख्य रूप से गले और कंधों पर रहता है। तो आइए जानते हैं कि आज से यानी कि 9 अप्रैल से लेकर 10 मई तक बुध वक्री अवस्था में विभिन्न राशियों पर क्या प्रभाव करेंगे और इस स्थिति में ये शुभ फल देंगे, ये सुनिश्चित करने के लिए और अशुभ फलों से बचने के लिए आपको क्या उपाय करना चाहिए ये भी हम इस वीडियो में बताएंगे। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और ये वीडियो आप अपनी चंद्र राशि के अकॉर्डिंग देखेंगे तो आपको ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपको अपनी चंद्र राशि पता नहीं तो फिर नाम राशि के अनुसार भी इसे देख व सुन सकते हैं, इसका प्रभाव भी आपको अवश्य देखने को मिलेगा। हमारी ये वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक भी करें। कमेंट करके बताएं कि किस शहर से आप हमारी ये वीडियो देख रहे हैं। अगर आपके कोई डाउट है तो वो भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आप कमेंट में जय श्री राधे लिखेंगे तो हमें बड़ी खुशी होगी, या फिर आप अपना कोई प्रश्न भी पूछ सकते हैं, हम उत्तर देने का अवश्य प्रयास करेंगे। दोस्तों अब ज़्यादा देर ना करते हुए बुध का mesh rashi पर प्रभाव की बात करें तो वक्री बुध आपके 12वें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में 12वें स्थान का संबंध आपके व्यय और सैया सुख से होता है।
वक्री बुध के इस गोचर का प्रभाव आपको सैया सुख पाने की कोशिशें करनी पड़ेंगी, क्योंकि बुध वक्री अवस्था में होंगी, यानी आपकी नींद में खलल तो पड़ना ही है। साथ ही आपको अपनी आमदनी भी संभाल कर रखनी होगी, क्योंकि खर्च आपके बढ़ेंगे व्यय भाव में वक्री बुध के जाने से। आजीविका में कुछ उतार चढ़ाव भी आपके बन सकते हैं, इसलिए वक्री बुध के अशुभ फलों से बचने के लिए 10 मई तक आपको अपने गले में एक पीले रंग का धागा पहनना चाहिए। अब बात वृषभ राशि की कर लें तो वक्री बुध आपके ग्यारहवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में ग्यारहवें स्थान का संबंध हमारे आय और इच्छाओं की पूर्ति से होता है। वक्री बुध के इस गोचर से आपको अचानक धन का लाभ होने का मौका भी मिलेगा, आपकी आमदनी में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, आपको हर तरीके के सुख साधनों की प्राप्ति होगी। साथ ही इस बीच अगर आपकी कोई इच्छा है तो वो भी जल्द ही पूरी हो जाएगी। लिहाजा वक्री बुध के शुभ फलों को बनाए रखने के लिए 10 मई तक अपने गले में तांबे का पैसा अगर धारण करेंगे तो आपको और अधिक शुभ फल देखने को मिलेंगे। अब मिथुन राशि की बात कर लें तो वक्री बुध आपके दसवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में दसवें स्थान का संबंध हमारे करियर, राज और पिता से होता है। वक्री बुध के इस गोचर से करियर में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। साथ ही आपके पिता के करियर की गति भी इस बीच कुछ थम सकती है। 10 मई तक आपको अपनी और अपने पिता की सेहत का ध्यान रखना चाहिए। इसलिए वक्री बुध के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए 10 मई तक माँ दुर्गा की उपासना आप करेंगे तो आपको लाभ होगा। अब बात कर्क राशि की कर लें तो वक्री बुध आपके नवे स्थान पर गोचर करने वाले हैं। जन्म पत्रिका में नवे स्थान का संबंध हमारे भाग्य से होता है। वक्री बुध के इस गोचर से आपको अपने भाग्य का साथ मिलेगा। आप जितनी मेहनत करेंगे उसका पूरा पूरा फल आपको ज़रूर मिलेगा। इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति भी ठीक बनी रहेगी। लिहाजा वक्री बुध के शुभ फल बनाए रखने के लिए आपको 10 मई तक हरे रंग की चीज़ों का उपयोग करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस समय बुध के रंग का आप इस्तेमाल ना करें तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा।
अब बात सिंह राशि की कर लें। वक्री बुध आपके आठवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में आठवें स्थान का संबंध हमारी आयु से होता है और वक्री बुध के इस गोचर से आप शारीरिक और मानसिक रूप से फिट रहने वाले हैं। आप अपने काम अच्छे से कर पाएंगे और नए विषयों पर अच्छे से विचार कर पाएंगे। साथ ही आपको अपनी मेहनत का अच्छा रिजल्ट भी जल्द से ही मिलने की उम्मीद है। तो वक्री बुध के शुभ फलों को सुनिश्चित करने के लिए बुधवार के दिन मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा शहद डालकर घर से कहीं दूर वीराने में दबा दें तो फल अच्छे मिलेंगे। बात अब कन्या राशि कर लें तो वक्री बुध आपके सातवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में सातवें स्थान का संबंध हमारे जीवन साथी से होता है। वक्री बुध के इस गोचर के प्रभाव से जीवन साथी के साथ आपके रिश्तों में नोक-झोंक होने की संभावना है। आपको अपने रिश्तों को संभाल कर रखने की ज़रूरत है, साथ ही अपने जीवन साथी का ख्याल भी रखने की ज़रूरत है। लिहाजा वक्री बुध के अशुभ फलों से बचने के लिए मिट्टी के बर्तन में पानी से भीगे हुए हरे मूंग मंदिर में दान करेंगे तो आपके लिए शुभ परिणाम मिलेंगे। अब बात तुला राशि की कर लें तो वक्री बुध आपके छठे स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में छठे स्थान का संबंध हमारे मित्र, शत्रु और स्वास्थ्य से होता है। वक्री बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपको अपने दोस्तों का साथ मिलेगा और दुश्मनों से छुटकारा मिलने वाला है। साथ ही इस दौरान आप खुले दिल वाले होंगे, जो भी करेंगे दिल खोल कर करेंगे। प्रिंटिंग प्रेस और कागज के और कलम से जुड़े हुए लोगों को अच्छा फायदा मिलेगा। साथ ही जो लोग समुद्र की यात्राएं करते हैं उनको भी शुभ फल की प्राप्ति होगी। अतः वक्री बुध के शुभ फल आपको मिलते रहें, इसके लिए शुभ काम, कोई भी शुभ काम शुरू करने से पहले किसी कन्या का आशीर्वाद जरूर लें और हो सके तो उसे कुछ गिफ्ट भी दें। अब बात वृश्चिक राशि की कर लें तो वक्री बुध आपके पांचवें स्थान पर गोचर करेंगे। बुद्धि, विवेक और रोमांस का ये घर होता है। संतान का पांचवें घर से संबंध होता है। वक्री बुध के इस गोचर से आपका मन पढ़ाई लिखाई में लगेगा। इससे आपको विद्या का लाभ भी मिलेगा, गुरु से उचित सहयोग की भी प्राप्ति होगी। साथ ही लव मेट के साथ रिश्तों में मधुरता आएगी। वक्री बुध के शुभ फल बनाए रखने के लिए 10 मई तक गाय की आपको सेवा करनी चाहिए। अब बात dhanu rashi की कर लें तो वक्री बुध आपके चौथे घर में गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में चौथे स्थान का संबंध हमारे भवन, भूमि, वाहन और माता से होता है। वक्री बुध के इस गोचर से आपको भूमि, भवन और वाहन का लाभ पाने में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आपको अपनी मेहनत का उचित फल भी प्राप्त होगा। आपको अपनी माता का पूरा सहयोग मिलेगा। इस दौरान आपको अपने कार्यों में धैर्य बनाए रखने की ज़रूरत होगी। साथ ही वक्री बुध के अशुभ फलों से बचने के लिए केसर का तिलक अपने मस्तक पर अगर लगाएंगे तो फायदा मिलेगा। अब बात मकर राशि की कर लें तो वक्री बुध आपके तीसरे स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में तीसरे स्थान का संबंध हमारे पराक्रम, भाई बहन और यश से होता है। वक्री बुध के इस गोचर से भाई बहनों का साथ आपके रिश्ते आपके बेहतर होने वाले हैं। आपके सारे काम बनेंगे। आपको अपने कामों में भाई बहनों से पूरा सहयोग भी प्राप्त होगा। साथ ही 10 मई तक आपकी आर्थिक स्थिति भी ठीक रहेगी। आप दूसरों को अपनी बातों से प्रभावित करने में सफल होंगे। तो वक्री बुध के अति शुभ फल प्राप्त करने के लिए 10 मई तक सुबह उठकर फिटकरी से अपने दांत साफ करें तो आपके लिए लाभ रहेगा। अब बात kumbh rashi कर लें तो वक्री बुध आपके दूसरे स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में दूसरे स्थान का संबंध हमारे धन और स्वभाव से होता है। वक्री बुध के इस गोचर से आपको धन की स्थिति में सुधार होगा। आपको अचानक से धन के लाभ भी होगा। साथ ही करियर में भी बेहतरीन मौके मिलेंगे। 10 मई तक आपको नई चीज़ों को जानने और समझने का मौका भी मिलेगा। इस दौरान आपकी बुद्धि, बौद्धिक जो क्षमता होगी वो बहुत ही अच्छी रहने वाली है। तो वक्री बुध के शुभ फल आपके लिए ऐसे ही बने रहें, उसके लिए अपने पास चांदी की कोई चीज़ ज़रूर रखें। अब आज की आखिरी राशि यानी कि meen rashi की बात कर लें तो वक्री बुध आपके पहले यानी कि लग्न स्थान पर गोचर करेंगे। जन्म पत्रिका में लग्न स्थान का संबंध हमारे शरीर और मुख से है। वक्री बुध के इस गोचर के प्रभाव से समाज में आपका मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होनी तय है। तो आप 10 मई तक किस तरह के कार्यों में अपना सहयोग देते हैं, ये मायने रखता है। वैसे तो आपकी पत्रिका में राजा के समान सुख की प्राप्ति है, लेकिन 10 मई तक आपको अपनी जीभ के स्वाद पर कंट्रोल रखना पड़ेगा। लिहाजा वक्री बुध के शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए और अशुभ फलों से बचने के लिए आपको हरे रंग की चीज़ें मंदिर में दान करनी चाहिए। तो ये थी बुध के गोचर से संबंधित हमारी सटीक जानकारी और ये आप पर हंड्रेड परसेंट फलीभूत होगी। अगर आप पर बुध की दशा या अंतर्दशा है तो ये ज़्यादा इफेक्ट करेगी। तो हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव।